हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? आशा करती हूँ सब स्वस्थ होंगे। आइए आज आपका अध्याय पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन पढ़ना आरंभ करते हैं। कक्षा नौ से आप कुछ ठोस आकृतियों जैसे घनाभ, शंकु, बेलन और गोला से परिचित हो चुके हैं। आप यह भी पढ़ चुके हैं कि इन आकृतियों के पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन किस प्रकार ज्ञात किए जाते हैं। अपने दैनिक जीवन में हमें ऐसे अनेक ठोस देखने को मिलते हैं जो उपरोक्त दो या अधिक आधारभूत ठोसों के संयोजनों से अर्थात इनको मिलाकर बनते हैं। आपने एक ट्रक के पीछे रखे बड़े कंटेनर को अवश्य ही देखा होगा, जिसमें एक स्थान से दूसरे स्थान तक तेल या पानी ले जाया जाता है। क्या इसका आकार उपरोक्त चारों ठोसों में से किसी एक के आकार जैसा है? आप यह अनुमान लगा सकते हैं कि यह ठोस एक बेलन और उसके दोनों सिरों पर दो अर्धगोले लगने पर बना है। पुनः आपने ऐसी वस्तु भी अवश्य देखी होगी जो आकृति में आपकी पुस्तक में दर्शाई गई है। क्या आप इसका नाम बता सकते हैं? यह निश्चय ही एक परख नली है। आपने इसे अपनी विज्ञान प्रयोगशाला में प्रयोग किया होगा। यह परख नली भी एक बेलन और एक अर्धगोले से मिलकर बनी है। इस प्रकार यात्रा करते समय भी उपरोक्त ठोसों के संयोजनों से बने अनेक बड़े और सुंदर भवनों अथवा स्मारकों को आपने देखा होगा। यदि किन्हीं कारणवश आप यह ठोसों के पृष्ठीय क्षेत्रफल या आयतन या धारिता ज्ञात करना चाहें तो आप ऐसा किस प्रकार करेंगे? आप ऐसे ठोसों को अब तक पड़ी हुई चारों ठोस आकृतियों में से किसी एक के रूप में वर्गीकृत नहीं कर सकते। इस अध्याय में आप ये देखेंगे कि इस प्रकार के ठोसों के पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन किस प्रकार ज्ञात किए जाते हैं। ठीक है बच्चों, आइए हम यहाँ पर एक उदाहरण द्वारा समझते हैं। रशीद को जन्म दिवस के अवसर पर उपहार के रूप में एक लट्टू मिला, जिस पर रंग नहीं किया गया था। वह इस पर अपने मोमिया रंगों यानी क्रेयॉन्स से रंग करना चाहता है। यह लट्टू एक शंकु के आकार का है, जिसके ऊपर एक अर्धगोला अध्यारोपित है। लट्टू की पूरी ऊंचाई पाँच सेंटीमीटर है और इसका व्यास तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर है। उसके द्वारा रंग किया जाने वाला क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए और पाई को बाईस बटा सात लीजिए। ये देखिए, ये उसकी आकृति है और आप देख रहे हैं लट्टू का टोटल सरफेस एरिया बराबर है अर्धगोले का कर्व सरफेस एरिया और शंकु का कर्व सरफेस एरिया। अब अर्धगोले का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे? एक बटा दो गुना चार पाई आर स्क्वायर, क्योंकि वो उसका आधा है। इस प्रकार ये हुआ दो पाई आर स्क्वायर. अब इसका मान रख देंगे दो गुना बाईस बटा सात गुना तीन दशमलव पाँच बटा दो गुना तीन दशमलव पाँच बटा दो सेंटीमीटर स्क्वायर। आइए इसको आगे हल करते हैं। साथ ही शंकु की ऊंचाई बराबर है लट्टू की ऊंचाई माइनस अर्धगोलीय भाग की ऊंचाई यानी त्रिज्या। पाँच माइनस तीन दशमलव पाँच बटा दो सेंटीमीटर अर्थात तीन दशमलव दो पाँच सेंटीमीटर। अतः शंकु की तिर्यक ऊंचाई हम निकालेंगे पाइथागोरस प्रमेय द्वारा। L बराबर है वर्गमूल r का स्क्वायर प्लस h का स्क्वायर और इसको हम हल करेंगे वर्गमूल तीन दशमलव पाँच बटा दो का स्क्वायर प्लस तीन दशमलव दो पाँच का वर्ग। इसको हल करके हम पाते हैं ये बराबर होगा तीन दशमलव सात सेंटीमीटर। इसलिए शंकु का पृष्ठीय क्षेत्रफल हुआ पाई आर एल। इसको हम हल करेंगे बाईस बटा सात गुना तीन दशमलव पाँच बटा दो गुना तीन दशमलव सात सेंटीमीटर स्क्वायर। इससे लट्टू का प्राप्त पृष्ठीय क्षेत्रफल हम इस प्रकार निकालेंगे दो गुना बाईस बटा सात गुना तीन दशमलव पाँच बटा दो गुना तीन दशमलव पाँच बटा दो प्लस बाईस बटा सात गुना तीन दशमलव पाँच बटा दो गुना तीन दशमलव सात।
इसमें देखिए हमने इसको उभयनिष्ठ लिया, बाईस बटा सात गुना तीन दशमलव पाँच बटा दो और कोष्टक में तीन दशमलव पाँच प्लस तीन दशमलव सात बचा, जो बराबर है ग्यारह बटा दो गुना तीन दशमलव पाँच प्लस तीन दशमलव सात। इस प्रकार ये आया उनचालीस दशमलव छः सेंटीमीटर स्क्वायर। आप देख सकते हैं कि लट्टू का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल अर्धगोले और शंकु के संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफलों के योग के बराबर नहीं है। ठीक है बच्चों, आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं। आकृति में दर्शाया गया सजावट के लिए प्रयोग होने वाला ब्लॉक दो ठोसों से मिलकर बना है। इनमें से एक घन है और दूसरा अर्धगोला है। इस ब्लॉक का आधार पाँच सेंटीमीटर कोर या किनारे एज वाला एक घन है और उसके ऊपर लगे हुए अर्धगोले का व्यास चार दशमलव दो सेंटीमीटर है। इस ब्लॉक का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए और पाई को बाईस बटा सात लीजिए। ये देखिए, आप चित्र में देख रहे हैं, ये आपके पास एक घन है और उसके ऊपर एक अर्धगोला है। आप देखिए कुछ इस प्रकार, ये आपके पास घन के ऊपर ये अर्धगोला इस प्रकार है। ठीक है बच्चों, अब हमें देखना है कि हम इसका कैसे पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालते हैं। घन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है छः गुना कोर का वर्ग, यानी छः गुना पाँच गुना पाँच, जो बराबर हुआ 150 सेंटीमीटर स्क्वायर। अब घन का वह भाग जिस पर अर्धगोला लगा हुआ है पृष्ठीय क्षेत्रफल से सम्मिलित नहीं होगा। ठीक है, आइए इसको ऐसे लिखेंगे, ब्लॉक का पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर होगा घन का टोटल सरफेस एरिया माइनस अर्धगोले के आधार का क्षेत्रफल प्लस अर्धगोले का कर्व सरफेस एरिया, यानी 150 minus pi r square plus दो पाई आर स्क्वायर. यहाँ देखिए दो पाई आर स्क्वायर में से पाई आर स्क्वायर हम माइनस करेंगे तो हमें मिलेगा पाई आर स्क्वायर, तो 150 प्लस पाई आर स्क्वायर. आगे हल करते हैं, 150 प्लस बाईस बटा सात गुना चार दशमलव दो बटा दो गुना चार दशमलव दो बटा दो सेंटीमीटर स्क्वायर।
आगे देखिए 150 प्लस इसको हल करके हमें मिलेगा तेरह दशमलव आठ छः सेंटीमीटर स्क्वायर। अब इनको हम जोड़ देते हैं तो हमें प्राप्त होगा एक सौ तिरसठ दशमलव आठ छः सेंटीमीटर स्क्वायर। इस प्रकार हमने वो सुंदर ब्लॉक का पृष्ठीय क्षेत्रफल निकाला। ठीक है बच्चों, आइए अगला प्रश्न देखते हैं। आपकी प्रश्नावली तेरह दशमलव एक का पहला प्रश्न। दो घनों जिनमें से प्रत्येक का आयतन चौंसठ सेंटीमीटर क्यूब है के संलग्न फलकों को मिलाकर एक ठोस बनाया जाता है। इससे प्राप्त घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। हमें दिया है कि घन का आयतन चौंसठ सेंटीमीटर क्यूब है। मान लीजिए ये हमारे पास एक घन है, ठीक है। आप देख रहे हो यहाँ पर इसकी भुजा कितनी होगी, चार सेंटीमीटर। क्यों? क्योंकि इसका आयतन चौंसठ सेंटीमीटर क्यूब है और हम जानते हैं भुजा का क्यूब, इसका सूत्र होता है भुजा का क्यूब बराबर चौंसठ सेंटीमीटर क्यूब। इस प्रकार भुजा हुई चार सेंटीमीटर। अब यदि घनों को संलग्न फलकों को मिलाया जाता है तो प्राप्त घनाभ की भुजाएं क्या होंगी? ये देखिए चार सेंटीमीटर, चार सेंटीमीटर और यहाँ हमने दो जोड़ दी तो ये हो गई आठ सेंटीमीटर। आइए अब देखिए इसको कैसे हल करते हैं। घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल का सूत्र है दो गुना L B plus B H plus H L. अब हमने इसमें मान रखा है दो गुना चार गुना चार प्लस चार गुना आठ प्लस आठ गुना चार और इसको हल करेंगे दो गुना सोलह प्लस बत्तीस प्लस बत्तीस, इसको जोड़ देते हैं दो गुना अस्सी हुआ एक सौ साठ सेंटीमीटर स्क्वायर। अतः इस प्रकार इससे प्राप्त घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल 160 सेंटीमीटर स्क्वायर है। ठीक है बच्चों, समझ में आया? चलिए अगला प्रश्न देखें। कोई बर्तन एक खोखले अर्धगोले के आकार का है जिसके ऊपर एक खोखला बेलन अध्यारोपित है। अर्धगोले का व्यास 14 सेंटीमीटर है और इस बर्तन पात्र की कुल ऊंचाई 13 सेंटीमीटर है। इस बर्तन का आंतरिक पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। देखिए यहाँ पर ये पूरा 13 है सेंटीमीटर और ये हमारे पास 7 सेंटीमीटर है। इसका मतलब ये भी 7 सेंटीमीटर हुआ।
अब तेरह में से हम सात को घटा देंगे तो इसका हमारे पास आ जाएगा छः सेंटीमीटर, है ना। तो एच हुआ छः सेंटीमीटर। तो बेलन की त्रिज्या है सात सेंटीमीटर और बेलन की ऊंचाई कितनी होगी? तेरह में से सात घटा के छः सेंटीमीटर। अर्धगोले की त्रिज्या हमारे पास कितनी है? सात सेंटीमीटर। ठीक है, आइए अब इसको हल करते हैं। बर्तन का आंतरिक पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर होगा बेलन का कर्व सरफेस एरिया प्लस अर्धगोले का कर्व सरफेस एरिया, जो बराबर है two pi R H plus दो पाई आर स्क्वायर. इसका हम मान रखते हैं दो गुना बाईस बटा सात गुना सात गुना छः प्लस दो गुना बाईस बटा सात गुना सात गुना सात। अब देखिए इसको हम हल करेंगे तो चवालीस गुना छः प्लस चवालीस गुना सात हमें मिलेगा और उभयनिष्ठ ले लिया हमने चवालीस को, तो चवालीस गुना छः प्लस सात बचा, तो चवालीस गुना तेरह। इस प्रकार इस बर्तन का आंतरिक पृष्ठीय क्षेत्रफल गुना करके हमें मिला पाँच सौ बहत्तर सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है बच्चों, आइए अगला प्रश्न देखते हैं। एक खिलौना त्रिज्या 3.5 सेंटीमीटर वाले एक शंकु के आकार का है, जो उसी त्रिज्या वाले एक अर्धगोले पर अर्ध्यारोपित है। इस खिलौने की संपूर्ण ऊंचाई 15.5 सेंटीमीटर है। इस खिलौने का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और बोर्ड परीक्षाओं में बहुत बार पूछा जा चुका है। देखिए यहाँ पर आपका अर्धगोला है और ये ऊपर आपके पास शंकु की आ, शेप में है और पूरी इसकी कितनी है ऊंचाई? 15.5 सेंटीमीटर। तो ये हमें दे रखी है 3.5 सेंटीमीटर, तो ये भी 3.5 सेंटीमीटर हुई क्योंकि ये त्रिज्या है। तो 15.5 में से हम 3.5 घटा देंगे तो हमारे पास ये ऊंचाई आएगी 12 सेंटीमीटर। ठीक है बच्चों, देखिए तो शंकु की त्रिज्या 3.5 सेंटीमीटर है, शंकु की ऊंचाई होगी 15.5 माइनस तीन दशमलव पाँच यानी 12 सेंटीमीटर। अर्धगोले की त्रिज्या कितनी है? 3.5 सेंटीमीटर। अब शंकु की तिर्यक ऊंचाई हमें निकालनी है, वो हम पाइथागोरस प्रमेय द्वारा निकालेंगे। वर्गमूल आर स्क्वायर।
प्लस एच स्क्वायर जो बराबर है वर्गमूल तीन दशमलव पाँच का वर्ग प्लस बारह का वर्ग। इसको हम तीन दशमलव पाँच को तीन दशमलव पाँच से गुना करते हैं तो हमें मिलता है वर्गमूल बारह दशमलव दो पाँच प्लस एक सौ चवालीस। इसको जोड़ देंगे तो हमें मिलेगा वर्गमूल एक सौ छप्पन दशमलव दो पाँच और हल करके हम पाते हैं कि ये बारह दशमलव पाँच सेंटीमीटर होता है। तो ये हमें एल का मान आ गया। अब हम इसको हल करेंगे। देखिए, खिलौने का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर होगा शंकु का कर्व सरफेस एरिया प्लस अर्धगोले का कर्व सरफेस एरिया। तो पाई आर एल प्लस दो पाई आर स्क्वायर. पाई का मान है बाईस बटा सात गुना तीन दशमलव पाँच गुना बारह दशमलव पाँच कोष्टक में प्लस दो पाई आर स्क्वायर दो गुना बाईस बटा सात गुना तीन दशमलव पाँच गुना तीन दशमलव पाँच। अब देखिए हमें यहाँ पे उभयनिष्ठ ले लेते हैं। ये देखिए थोड़ा सरल हो जाएगा। बाईस बटा सात गुना तीन दशमलव पाँच कोष्टक में बारह दशमलव पाँच प्लस दो गुना तीन दशमलव पाँच हमारे पास बचा, ये हमने यहाँ लिख लिया। अब देखिए ये हमारे पास हुआ ग्यारह गुना बारह दशमलव पाँच प्लस सात। इस प्रकार ग्यारह को उन्नीस दशमलव पाँच से गुना करके हमें खिलौने का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल प्राप्त होगा दो सौ चौदह दशमलव पाँच सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है बच्चों, समझ में आया? चलिए अगला प्रश्न करते हैं। दवा का एक कैप्सूल एक बेलन के आकार का है, जिसके दोनों सिरों पर एक एक अर्धगोला लगा हुआ है। पूरे कैप्सूल की लंबाई 14 मिलीमीटर है और उसका व्यास 5 मिलीमीटर है। इसका पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। बेलन की त्रिज्या कितनी हुई? पाँच बटा दो, दो दशमलव पाँच मिलीमीटर। बेलनाकार भाग की लंबाई कितनी होगी? अब देखिए यहाँ पर हम ऐसे बना लेते हैं, ये होगा पाँच बटा दो, इसी प्रकार ये भी हुआ पाँच बटा दो। अब चौदह मिलीमीटर में से हम ये घटा देंगे तो हमें ये लंबाई आ जाएगी। ठीक है, पाँच बटा दो जमा पाँच बटा दो। इस प्रकार हम देखेंगे चौदह मिलीमीटर में से हमने पाँच घटाने पर हमें लंबाई कितनी आ गई कैप्सूल की? नौ मिलीमीटर। ठीक है, ये नौ मिलीमीटर हो गया। तो अर्धगोले की त्रिज्या कितनी हुई? पाँच बटा दो यानी दो दशमलव पाँच मिलीमीटर। आइए देखिए कैसे हल करते हैं इसको। कैप्सूल का पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर होगा बेलनाकार भाग का कर्व सरफेस एरिया प्लस दो गुना अर्धगोले का कर्व सरफेस एरिया। हमें इसका सूत्र पता है, दो पाई आर एच प्लस दो गुना दो पाई आर स्क्वायर. अब ये दो पाई आर एच प्लस चार पाई आर स्क्वायर हो गया। अब इसमें ध्यान से देखिए, क्या हम दो पाई आर उभयनिष्ठ ले सकते हैं? बिल्कुल ले सकते हैं। दो पाई आर गुना एच प्लस दो आर यहाँ बचा और अब हमने इसका मान रख दिया, दो गुना बाईस बटा सात गुना पाँच बटा दो और कोष्टक में नौ प्लस दो गुना पाँच बटा दो। अब देखिए ये दो और दो कैंसिल हो गया और हमें क्या मिलेगा यहाँ पर एक सौ दस बटा सात गुना चौदह, नौ प्लस पाँच चौदह होता है ना बच्चों। तो ये हमें मिला एक सौ दस को दो से गुना कर देंगे दो सौ बीस मिलीमीटर स्क्वायर। तो अतः इस कैप्सूल का पृष्ठीय क्षेत्रफल 220 मिलीमीटर स्क्वायर है। समझ में आया बच्चों? चलिए अगला प्रश्न करते हैं। कोई तंबू एक बेलन के आकार का है जिस पर एक शंकु अध्यारोपित है। यदि बेलनाकार भाग की ऊंचाई और व्यास क्रमशः 2.1 मीटर ये और 4 मीटर है, ठीक है, तथा शंकु की तिर्यक ऊंचाई 2.8 मीटर है। ये आप देख रहे हैं, ये इसकी तिर्यक ऊंचाई है। तो इस तंबू को बनाने में प्रयुक्त कैनवस का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। साथ ही पाँच सौ रुपये प्रति मीटर स्क्वायर की दर से इसमें प्रयुक्त कैनवस की लागत ज्ञात कीजिए। ध्यान दीजिए कि तंबू के आधार को, आधार मतलब ये नीचे वाला हिस्सा, आधार को कैनवस से नहीं ढका जाता है, ठीक है। तो हमें दिया है बेलनाकार भाग की ऊंचाई कितनी है, 2.1 सेंटीमीटर और 2.1 मीटर।
बेलनाकार भाग का व्यास कितना है? चार मीटर। बेलनाकार भाग की त्रिज्या आर कितनी होगी? दो मीटर। शंकाकार भाग की तिर्यक ऊंचाई हमें दी हुई है दो दशमलव आठ मीटर। अब इनका प्रयोग करके हम देखिए हम कैसे हल करेंगे। कैनवास का क्षेत्रफल बराबर होगा शंकाकार भाग का पृष्ठीय क्षेत्रफल प्लस बेलनाकार भाग का पृष्ठीय क्षेत्रफल। इन दोनों के सूत्र हम लिख लेते हैं। पाई आर एल प्लस दो पाई आर एच, ठीक है। अब पाई का मान है बाईस बटा सात गुना दो गुना दो दशमलव आठ प्लस दो गुना बाईस बटा सात गुना दो गुना दो दशमलव एक। अब ध्यान से देखिए, इसमें हम उभयनिष्ठ ले लेते हैं, कितना? दो गुना बाईस बटा सात। ठीक है बच्चों, तो ये थोड़ा आसान हो जाएगा हल करना। यहाँ मिलेगा दो गुना बाईस बटा सात, कोष्टक में हमारे पास बचा दो दशमलव आठ प्लस ये हो गया चार दशमलव दो। दो को हमने दो दशमलव एक से गुणा किया तो चार दशमलव दो आया। अब ध्यान से देखिए, इसको हम जोड़ देते हैं, कितना आएगा? सात। ठीक है, ये सात इस सात से कैंसिल हो जाएगा और दो गुना बाईस होगा चवालीस मीटर स्क्वायर। तो ये हमारा क्षेत्रफल आ गया। और एक मीटर स्क्वायर कैनवस की लागत हमें दी हुई थी पाँच सौ रुपये, इसलिए चवालीस मीटर स्क्वायर कैनवस की लागत कितनी होगी? हम चवालीस को पाँच सौ रुपये से गुना कर देंगे। इस प्रकार हमें मिलेगी बाईस हज़ार रुपये। ठीक है बच्चों, समझ में आया? चलिए अगला प्रश्न करें। ऊंचाई 2.4 सेंटीमीटर और व्यास 1.4 सेंटीमीटर वाले एक ठोस बेलन में से इसी ऊंचाई और इसी व्यास वाला एक शंक्वाकार खोल कैविटी काट लिया जाता है। शेष बचे ठोस का निकटतम वर्ग सेंटीमीटर तक पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। आकृति देखिए, हमें उतनी ही यहाँ पर एक दशमलव चार सेंटीमीटर दे रखा है और इसका हम आधा करेंगे तो हमें त्रिज्या आ जाएगी और उतनी ही ऊंचाई दो दशमलव चार सेंटीमीटर यहाँ पर लेनी है। ये हिस्सा अंदर का खोखला है। दिया है शंकाकार भाग की ऊंचाई बराबर है बेलनाकार भाग की ऊंचाई के h के बराबर, जो है दो दशमलव चार सेंटीमीटर। बेलनाकार भाग का व्यास एक दशमलव चार मीटर है। बेलनाकार भाग की त्रिज्या आर कितनी है? 0.7 मीटर।
शून्य दशमलव सात मीटर। शंकाकार भाग की तिर्यक ऊंचाई हम दोबारा पाइथागोरस प्रमेय से निकालेंगे वर्गमूल r square plus h square से। इस प्रकार वर्गमूल पॉइंट सेवन का स्क्वायर प्लस दो दशमलव चार का स्क्वायर, इसको हमने हल किया, कितना होगा वर्गमूल शून्य दशमलव चार नौ प्लस पाँच दशमलव सात छः। इसको जोड़ेंगे तो हमें कितना मिलता है वर्गमूल छः दशमलव दो पाँच, ये हम जानते हैं कितना होता है दो दशमलव पाँच मीटर। अब हम इसको हल करते हैं। देखिए शेष बचे ठोस का पृष्ठीय क्षेत्रफल होगा बेलनाकार भाग का पृष्ठीय क्षेत्रफल प्लस शंकाकार भाग का पृष्ठीय क्षेत्रफल प्लस बेलनाकार भाग के आधार का क्षेत्रफल। इस प्रकार हमारे पास तीन क्षेत्रफल आएंगे, दो pi r h plus pi r l plus pi r square. अब देखिए हम मान रख देते हैं, दो गुना बाईस बटा सात गुना शून्य दशमलव सात गुना दो दशमलव चार प्लस पाई आर एल का पाई क्या मान है बाईस बटा सात गुना शून्य दशमलव सात गुना दो दशमलव पाँच प्लस अब पाई आर स्क्वायर बाईस बटा सात गुना शून्य दशमलव सात गुना शून्य दशमलव सात सेंटीमीटर स्क्वायर। अब इनको हम हल करते हैं। देखिए हमारे पास बाईस बटा सात गुना शून्य दशमलव सात, इसको हम उभयनिष्ठ ले लेते हैं। देखिए इससे हमें हल करना आसान हो जाएगा। बाईस बटा सात गुना शून्य दशमलव सात, हमारे पास अंदर क्या बचा दो गुना दो दशमलव चार, ठीक है, प्लस दो दशमलव पाँच यहाँ बचा देखिए, और प्लस शून्य दशमलव सात। इस प्रकार दो गुना दो दशमलव चार कितना हुआ चार दशमलव आठ प्लस दो दशमलव पाँच प्लस शून्य दशमलव सात, इनको हम जोड़ लेते हैं तो हमें कितना मिलेगा, ये मिलेगा आठ। ये बाईस को शून्य दशमलव एक से गुना करेंगे तो दो दशमलव दो आएगा गुना आठ सेंटीमीटर स्क्वायर। इस प्रकार ये हुआ सत्रह दशमलव छः सेंटीमीटर स्क्वायर। शेष बचे ठोस का पृष्ठीय क्षेत्रफल इस प्रकार आएगा सत्रह दशमलव छः सेंटीमीटर स्क्वायर। समझ में आया बच्चों? अब समय है गृह कार्य का।
दिए हुए चार विकल्पों में से सही उत्तर चुनिए। पहला प्रश्न, एक किनारे पर नुकीली बनाई गई एक बेलनाकार पेंसिल निम्नलिखित का संयोजन है। पहला ऑप्शन है एक शंकु और एक बेलन। दूसरा ऑप्शन है शंकु का छिन्नक और एक बेलन। तीसरा ऑप्शन है एक अर्धगोला और एक बेलन। और चौथा ऑप्शन है दो बेलन। आसान है ना बच्चों, कोशिश करिएगा। अगला प्रश्न, एक सुराही निम्नलिखित का संयोजन है। पहला ऑप्शन है एक गोला और एक बेलन। दूसरा ऑप्शन है एक अर्धगोला और एक बेलन। तीसरा ऑप्शन है दो अर्धगोले। चौथा ऑप्शन है एक बेलन और एक शंकु। तीसरा प्रश्न है, गिल्ली डंडे के खेल में गिल्ली का आकार निम्नलिखित का संयोजन है। पहला ऑप्शन है दो बेलन, दूसरा ऑप्शन है एक शंकु और एक बेलन, तीसरा ऑप्शन है दो शंकु और एक बेलन, चौथा ऑप्शन है दो बेलन और एक शंकु। ठीक है बच्चों, चलिए अगला प्रश्न। बैडमिंटन खेलने में प्रयोग की जाने वाली शटलकॉक, जिसको हम चिड़िया कहते हैं, का आकार निम्नलिखित का संयोजन है। पहला ऑप्शन है एक बेलन और एक गोला, दूसरा ऑप्शन है एक बेलन और एक अर्धगोला, तीसरा ऑप्शन है एक गोला और एक शंकु, चौथा ऑप्शन है शंकु का छिन्नक और अर्धगोला। ठीक है बच्चों, अब अगला प्रश्न, प्रश्न पाँच। एक घनाकार ब्लॉक के एक फलक को अंदर की ओर से काट कर एक अर्धगोलाकार गड्ढा इस प्रकार बनाया गया है कि अर्धगोले का व्यास घन के एक किनारे के बराबर है। शेष बचे ठोस का पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। ठीक है बच्चों, आइए बच्चों अब सारांश देख लेते हैं। हमने पढ़ा घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर होता है छः गुना ए स्क्वायर के। दूसरा, घन लाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर होता है दो गुना L B plus B H plus H L के। तीसरा, बेलन का पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर होता है दो पाई आर एच के। शंकु का पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है पाई आर एल के। ठीक है, जहाँ एल क्या है, तिर्यक ऊंचाई।
ठोस अर्धगोला, यदि अर्धगोले की त्रिज्या r है तो वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना होगा? दो पाई आर स्क्वायर. कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना होगा? तीन पाई आर स्क्वायर. ठीक है बच्चों, आशा करती हूँ आपको आज का अध्याय समझ में आया होगा। अभ्यास कीजिएगा। धन्यवाद।